नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। ये वीडियो थोड़ा सा हट करके है और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ग्राम प्रधान को कितना भत्ता मिलता है, कितना मानदेय मिलता है, जिला पंचायत अध्यक्ष को कितना वेतन और मानदेय मिलता है और बीडीसी जो सदस्य होते हैं उनको कितना मानदेय और भत्ता मिलता है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की अथेंटिक अपडेट्स मिलती रहे। सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं ग्राम प्रधान की। चूँकि कल ही समाचार पत्रों में एक सूचना आई थी कि अब ग्राम प्रधान को राजपत्रित अधिकारी के बराबर यानी कि लेवल सेवन का जो वेतन है वो मिलेगा और भत्ता मिलेगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको अभी बता दूं कि अभी तक ग्राम प्रधानों को जो मानदेय मिलता है, वेतन नहीं मिलता है, मानदेय मिलता है, वो मानदेय मिलता है पैंतीस सौ रुपये ग्राम प्रधान को मानदेय मिलता है और इसी के साथ में लगभग पंद्रह हजार रुपये अलग से मिलते हैं यात्रा भत्ता की। चूँकि ग्राम प्रधान को जिले में हमेशा जाना होता है, मीटिंग्स होती हैं, बार-बार अपने जनपद जाना होता है, इसलिए पंद्रह हजार रुपये अलग से मिलता है। तो फिलहाल अभी साढ़े अठारह हजार कुल मिलाकर के प्रधान को मिलता है। लेकिन कल के समाचार पत्र में एक सूचना आई है कि अब जो ग्राम प्रधान हैं उनका जो वेतन है प्रति माह पैंतीस सौ हटा करके अब चवालीस हजार नौ सौ दिया जाएगा और इसी के साथ में महंगाई भत्ता यहाँ पर लिखा हुआ है बारह हजार पाँच सौ छिहत्तर रुपये महंगाई भत्ता मिलेगा। यानी कुल मिलाकर के अब प्रधान को संतावन हजार चार सौ छिहत्तर रुपये ये वेतन मिलेगा और इसके साथ में अब प्रधान को पंद्रह हजार रुपये जो आने जाने का यात्रा भत्ता मिलता है वो भी मिलेगा। इस तरह से अब कुल मिलाकर के ग्राम प्रधान को यानी कि अब ग्राम प्रधान को संतावन हजार चार सौ छिहत्तर ये और पंद्रह हजार रुपये आप इनको मिल, मिलता है यात्रा भत्ता। इसमें महंगाई भत्ता तो जुड़ा मगर यात्रा भत्ता नहीं जुड़ा है। इसको अगर जोड़ देंगे तो कुल मिलाकर के लगभग ग्राम प्रधान को अब बहत्तर हजार चार सौ छिहत्तर रुपये हर महीने मिलेंगे। ग्राम प्रधान के जो चुनाव है वो चार चरणों में होने शुरू होंगे उत्तर प्रदेश में और तीन अप्रैल से ये प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अगर योग्यता की बात करें तो यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ कि आधार कार्ड चाहिए, वोटर आईडी कार्ड चाहिए, पैन कार्ड चाहिए, पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए, मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, वहीं का ऑनलाइन बना होना चाहिए, संपत्ति की घोषणा भी करनी पड़ेगी, चल और अचल जाति प्रमाण पत्र अगर आप लोग आरक्षित क्षेत्र से लड़ रहे हैं तो जमानत राशि भी लगेगी, शौचालय संबंधी प्रमाण पत्र भी लगेगा कि आपका शौचालय है या नहीं है। शैक्षिक योग्यता अगर हो तो ज़रूर बताएं। और हालांकि उत्तर प्रदेश में ऐसी कोई मिनिमम शैक्षिक योग्यता नहीं रखी गई है, जबकि कई राज्यों में शैक्षिक योग्यता रख भी दी गई है।
और यहाँ पर लिखा है एक स्टाम्प में शपथ पत्र देना होगा, नोटरी से प्रमाणित करवाना अनिवार्य होगा, आयु प्रमाण पत्र भी लगेगा, आयु कम से कम 21 साल की होनी चाहिए। तो बहत्तर हज़ार चार सौ रुपये ये मिलेगा। उसके अलावा जो समय समय पर मीटिंग्स होती हैं उसके लिए भी ग्राम प्रधान को अलग से पैसा मिलता है ग्राम स्तर। अब अभी जो समाचार पत्रों में जो सूचना आई है कि जो जियो पास हुआ है, जो आदेश दिया गया है, वो केवल अभी ग्राम प्रधानों के लिए है। लेकिन ये माना जा रहा है कि अगर ग्राम प्रधानों का वेतन बढ़ गया है तब जिला पंचायत अध्यक्ष का भी वेतन बढ़ेगा और जो ब्लॉक प्रमुख होता है उसका भी वेतन बढ़ेगा। जिला पंचायत अध्यक्ष को अभी फिलहाल चौदह हजार रुपये पर मंथ मानदेय मिलता है। कितना मिलता है? चौदह हजार रुपये पर मंथ मानदेय मिलता है। अगर जिला पंचायत सदस्यों की बात करें, जो डीडीसी के सदस्य होते हैं, जो आपस में चुनते हैं जिला पंचायत अध्यक्ष को, उनको कितना मानदेय मिलता है, कितना भत्ता मिलता है? तो उनको कोई भी मानदेय नहीं मिलता है, उनको भत्ता मिलता है एक हज़ार रुपये जब भी मीटिंग होती है प्रति सदस्य को भत्ता मिलता है। इसी तरीके से जिला पंचायत अध्यक्ष को भी जब भी मीटिंग होती है तो उसका जो भत्ता है वो अलग से मिलता है। हालाँकि राजनैतिक रूप से जो जिला पंचायत अध्यक्ष होता है वो काफ़ी मजबूत होता है, उसकी शासन में अच्छी पकड़ होती है। अब बात करते हैं बीडीसी की। बीडीसी के सदस्य वो सदस्य होते हैं जो ब्लॉक प्रमुख को चुनते हैं। एक ज़िले में बहुत सारे ब्लॉक होते हैं, चार या पांच ब्लॉक भी हो सकते हैं, सामान्यतः दो तीन ब्लॉक होते हैं कम से कम। और उनको कितना वेतनमान मिलता है, उनको कितना भत्ता मिलता है, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ग्राम पंचायत के अलावा क्षेत्र पंचायत का भी चुनाव होता है। आम नागरिक अपने मत का अधिकार करके क्षेत्र पंचायत सदस्य का चुनाव करता है, जो आगे चलकर ब्लॉक प्रमुख के लिए वोटिंग करता है। क्षेत्र पंचायत सदस्यों को कोई मानदेय नहीं मिलता है, लेकिन सरकार सदस्यों को भत्ता देती है। इसमें यात्रा भत्ता भी शामिल होता है। इसके अलावा पंचायत की बैठक में शामिल होने के लिए पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं प्रति बैठक। तो जो बीडीसी के सदस्य होते हैं उनको आने जाने का जो भत्ता है वो मिलता है और पाँच सौ रुपये हर बैठक का मिलता है और कोई भी मानदेय बीडीसी के सदस्यों को नहीं मिलता है। हाँ, चुनाव के समय वो जरूर ब्लॉक प्रमुख से कुछ न कुछ पैसे ले लेते हैं। सामान्यतः ये यही रिवाज है, वोट देने के लिए, समर्थन करने के लिए कुछ न कुछ हिस्सा ये जरूर रखते हैं। इसके बाद में जो अगला है जिला पंचायत सदस्य जो चुनते हैं जिला पंचायत अध्यक्ष को। पहले जब लाल बत्ती का प्रचलन था तब जिला पंचायत अध्यक्ष को भी लाल बत्ती मिलती थी। यहाँ पर लिखा है कि तीसरा स्तर होता है जिला पंचायत का, इसमें आम लोग वोट दे करके जिला पंचायत सदस्य को चुनते हैं, जो आगे चलकर जिला पंचायत अध्यक्ष को चुन चुनता है और जिला पंचायत अध्यक्ष का एक राजनीतिक रुतबा होता है। नीचे लिखा है कि जो जिला पंचायत का अध्यक्ष होता है उसको चौदह हजार रुपये प्रति मानदेय मिलता है। इसके अलावा जिला पंचायत अध्यक्ष को कई तरीके के भत्ते भी मिलते हैं और जिला पंचायत जो सदस्य होते हैं उनको कोई मानदेय नहीं मिलता है। जिला पंचायत सदस्यों को एक हजार रुपये का भत्ता दिया जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि आखिरकार प्रधान को पैंतीस सौ रुपये और ब्लॉक प्रमुख को सात हज़ार रुपये और जिला पंचायत अध्यक्ष को चौदह हज़ार रुपये प्रति माह अगर मिलता है तो आखिरकार इतनी मारा मारी क्यों होती है? तो सीधी सी बात है कि सभी लोग जानते हैं कि जितने भी ज़िले के विकास कार्य होते हैं, जितने भी ग्राम के विकास कार्य होते हैं, जितने भी क्षेत्र के विकास कार्य होते हैं, उनमें इन प्रतिनिधियों के ज़्यादातर विकास कार्यों में रेट फिक्स रहता है, कमीशन फिक्स रहता है। भ्रष्टाचार की वजह से इतनी ज़्यादा मारामारी होती है। अगर एक समाचार पत्र की माने तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि नाम न छापने की शर्त पर बीडीसी सदस्यों ने बताया कि सारा खेल विकास के लिए आवंटित होने वाली धनराशि के बंदर बांट का है। ब्लॉक प्रमुख का पाँच प्रतिशत कमीशन होता है, खंड विकास अधिकारी का पाँच प्रतिशत कमीशन होता है, तकनीकी सहायक का तीन प्रतिशत कमीशन होता है, कार्य प्रभारी ब्लॉक बाबू ज़िले में आईएएस विभाग का दो प्रतिशत कमीशन फिक्स है। कुल मिलाकर के जो स्वीकृत राशि होती है उसमें से बीस प्रतिशत राशि का बंदर बांट हो जाता है, कम से कम बीस प्रतिशत। क्षेत्र में रुतबा जमाने और कमीशन खोरी के चलते सिर्फ़ सात हज़ार के लिए इतनी मारामारी नहीं होती। बात हो रही है ब्लॉक प्रमुख की, क्षेत्र पंचायत अध्यक्ष की। ये चुनाव में कितना खर्चा करेंगे वो भी फिक्स कर दिया गया है और कितनी जमानत राशि है वो भी यहाँ पर देख लीजिए। लिखा हुआ है कि जो ग्राम पंचायत सदस्य की जो नामांकन फीस होती है वो डेढ़ सौ रुपये होती है और जमानत राशि ग्राम पंचायत सदस्य की बीटीसी की पाँच सौ रुपये होती है और चुनाव प्रचार यानी वो दस हज़ार रुपये से ज़्यादा का खर्च नहीं कर सकते हैं। नीचे लिखा है तो वहीं ग्राम प्रधान के लिए नामांकन की जो फीस है वो रखी गई है तीन सौ रुपये, जमानत राशि है दो हज़ार रुपये, याद रखिएगा। चुनाव प्रचार राशि यानी कि पचहत्तर हज़ार रुपये से ज़्यादा खर्च एक प्रधान नहीं कर सकता है। लिखा है कि जहां क्षेत्र पंचायत पंचायत नामांकन की फीस मात्र तीन सौ रुपये है, जमानत राशि दो हज़ार रुपये, पचहत्तर हज़ार रुपये है, तो इसके साथ ही जिला पंचायत सदस्य जो होते हैं उनकी नामांकन की जो फीस है वो पाँच सौ रुपये रखी गई है और चार हज़ार जमानत राशि और चुनाव की जो राशि है वो डेढ़ लाख रुपए तय की गई है जिला पंचायत सदस्य की। सदस्य ही चुनते हैं जिला पंचायत अध्यक्ष को, ये भी जानना आप लोगों के लिए जरूरी है। तो यहाँ पर कुछ लोगों को छूट भी दी जाती है, जैसे अनुसूचित जाति, एससी, एसटी और महिला वर्ग हैं तो उनकी जमानत राशि जो है वो आधी कर दी गई है। और ये हो गया आज का वीडियो। और वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।